प्रयागराज के शंकरगड में कारोबारी के 13 साल के एकलोते बेटे की किड्नैप करके हत्या कर दी गई मासूम का शव चित्रकूट के जंगल में मिलने से संसनी फैल गई आसपास के लोगों ने शव की सूचना पुलिस को दी पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट मोटम के लिए भेज दिया घटना शंकरगड की है मासूम की मौत पर पर परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है पुश्पराज केसरवानी उर्फ विक्की का 13 साल का बेटा शुप शंकरगड के ही एक स्कूल में कक्षा 8 का छात्र है परिजनों ने बताया कि शनिवार की शाम 4 बजे तक वो दुकान पर था इसके बाद अचानक वो लापता हो गया परिजनों ने उसे बहुत धूंडा लेकिन उसका कहीं कुछ पता नहीं चल सका पिता पुश्पराज ने शंकरगड पुलिस को शाम को बेटे की गुमशुगी की तहरीर दी पुलिस से शिकायत के करीब पांच घंडे बाद पिता के मुबाइल पर फोन कर 15 लाख रुपे की फिरोती मांगी गई आरोपियों की खोजबीन में जुटी पुलिस की बदमाशों से शंकरगड के बढ़गड़ी के पास मुठ भेड़ हो गई शंकरगड बजार के व्यापारी के पुत्र का किड्नैप कर हत्या करने वाले दो बदमाशों की पुलिस से मुठ भेड़ हो गई दोनों बदमाशों के पैर में गोली लगी है पुलिस ने उन्हें गिरफतार कर अस्पताल में भर्ती कराया है एक आरोपी व्यापारी के चालक का भाई बताया जा रहा है जिसने अपने एक साथ ही के साथ मिलकर अपने ही मालिक के बेटे के अभरन और फिरौती की घटना को अंजाम दिया था फिरौती ना मिलने पर किशोड की हप्या कर दी गई कश्वा वाथाना शंकरगड के अंतरगत पुषप्राच के सरवानी एक वहाँ पे दुकान करते हैं उनके पुत्र शुब को कल उनके ट्रक्स जो चलते हैं उसका ड्राइवर जो है उनका भाई और उसका भतीजा और रिशिदार ये उनके बेटे को जंगल में खरगोश दिखाने की बात कहके उसको उतने साथ ले गए और इन्होंने वहाँ पर ले जाके उसकी हत्या की और हत्या करने के बाद इन लोगोंने बाद में एक कॉल मिला दिया और कॉल मिलाकर इन लोगोंने रांसम मनी की बात की इसमें जब विवेचना चली क्योंकि पहला जो उनका दोरा कॉल था वो सवाट के आसपास था जो रिस्पॉंड नहीं हो पाया दो कॉल पे कोई रिस्पॉंस नहीं दे पाये परिवार बाद में उन्होंने कॉल बाक किया तो तेर से कॉल बैक करने के बाद उन्होंने ये बात कही और फोन काट दिया तो इस पे फिर उसके बाद पुनहा कोई कॉल दुबारा नहीं किया उन्होंने इसकी टेकनिकल एनालेसिज और अन्ने सुत्रों से जनकारी करते करते पिर जो व्यक्ति है गड़िश इस तक रात भर कॉमिंग हुई फिर इनकी निशान देही पे ही यहां बरगड का जंगल जो जनपत चिंतरकूट में पड़ता है वहाँ पे शुब की बॉडी मिली इस गणिश के दौरा बताया गया कि जो दो मेन अभ्यूक्त हैं वो शंकरगड में एक निर्जन स्थान पर छुपे ह हुए हैं और वो भागने की तैयारी कर रहे हैं पुलिस की टीम्स के द्वारा इस जगे की घेराबंदी की गई और इनको अरेस्ट करने का प्रयास किया गया इसमें इनके द्वारा पुलिस की टीम्स पे फाइरिंग की गई जब आभी पचावी कारवाही में अपने को बच गर्दे वरिया शंकरगर्द खाने के वो भी चोट लगी है उनके और इनके पास से दो पिस्टल्स चार कार्थूस बिना नंबर की मोटर साइकल और जो फोन इस्तमाल हुआ है वो रिकवर हुआ है और विवेचना से संबंदित अन्य कुछ चीजें रिकवर हुई हैं जैसे ज इनको उपचार के लिए अस्पताल रेफर किया गया है और अभी गहन विवेचना के संबंद में की जा रही है कि इनके दौरा जो है क्या दुर्भावना थी क्या मन में दुर्भावना थी या लालच था या दोनों था इसके संबंद में अभी गहन विवेचना की जा रही ह में इनके द्वारा यह कहा गया कि खर्गोष हम देखने जा रहे हैं और खर्गोष देखने अमारे साथ चैल उक्ति बिट इनका क्या सम्मानता अपरादियों का पंच्चे की पिटास हैं जो कि अपरादी है उसका भाई उक्ते ब्हु positioned मो nthat के रोल के संबन्द में और गहन दिविचना की जा रही है